Hello friends, hope you are happy. देखिए आज मैं एक नया कुछ इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट लेके आया हूँ, बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। टॉपिक रहेगा इंट्राडे मॉनिटरिंग एंड आप, आप पता लगा पाएंगे कि मार्केट में चल क्या रहा है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको डायरेक्शन बाय ऑन डिप है, सेल ऑन राइज है, क्या चल रहा है, थोड़ा सा आइडिया लगेगा। और यस डेफिनेटली आज का जो मेन सब्जेक्ट है वो रहेगा डे लो और Day High Drive को कैसे आइडेंटिफाई करें। देखिए दोस्तों, मैं आज मेन सब्जेक्ट जो रहेगा वो हमारा इंट्राडे डेटाबेस पे रहेगा। मैंने कुछ बैक टेस्ट भी किए हैं आपके लिए, मैंने पीपीटीज बनाई है, आपको मैं वो भी दिखाने वाला हूँ। और मैं आपके साथ मतलब डेली तो आपके साथ रहता हूँ, कमेंट्री करता हूँ, आपको मज़ा आता है, सब कुछ पहले ही बताता हूँ, आप देख ही रहे हो। वो मैं कैसे कर रहा हूँ मैं आपको सिखाना चाहता हूँ। उसके पहले एक छोटी सी स्टोरी आपको सुननी पड़ेगी दोस्तों। कुछ दिन पहले एक सज्जन मेरे पास आए थे और मुझसे बात करने लगे एंड काफ़ी अच्छे इंसान थे। बोले कि सर आप Mentorship करते हो और यूट्यूब यूट्यूब पे आपने काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं, आप क्लासरूम रिकॉर्डिंग भी अपलोड करते हो। तो मैंने उनको इतना ही कहा कि देखिए मेरा कम्युनिटी है, मैं बहुत खुश रहूँगा कि इस कम्युनिटी में सभी मेंबर्स को मेरा फ़ायदा मिले। ऐसा कुछ भी नहीं है हिडन, बिल्कुल मैं सारे वीडियोस बना के सारी स्ट्रेटजीज मैं डिस्कस करने वाला हूँ, कर चुका हूँ, काफ़ी वीडियोस पहले बना चुका हूँ और भी कुछ छोटे छोटे वीडियोज़ मैं करने वाला हूँ। तो ये मेरा पैशन है और I am happy कि मेरी कम्युनिटी में लोग अच्छी तरह तरक्की करें और चीज़ों को सीखें। देखिए मेरा ज़्यादातर कंटेंट दोस्तों सिखाने पर रहेगा, मार्केट रीड करने पे। मैं टारगेट स्टॉप लॉस वगैरह ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, ये सेकेंडरी आता है। क्योंकि मेरा ये मानना है कि जब तक मार्केट को रीड करना, स्ट्रक्चर को समझना, अगर इस पर काम नहीं करेंगे तो दोस्तों ये सब एंट्री एग्जिट फॉर्मूलेज, ये target stop loss profit loss, इसका कोई मतलब नहीं है। देखिए पहले मार्केट को रीड करना सीखिए। तो मैं आज उसी पे एक वीडियो बना रहा हूँ, दो मिनट में स्टार्ट करेंगे सब्जेक्ट पे। तो उन सज्जन को जब मैंने बोला तो उनको लगा ठीक है, क्योंकि आप अगर मेरे साथ डेली लाइव रहना चाहते हो, कम से कम तीन महीना लगेगा मेरे साथ डेली लाइव आइए, सारा इंट्राडे से लेके एवरीथिंग, तो टाइम लगता है दोस्तों। मैं कोई ऐसा नहीं है कि मैं पाँच दिन में आपको ऐसा कुछ दे दूं और आप देखिए, जब तक मेरे से सीख के आप खुद एक्सपीरियंस नहीं करोगे, एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे, तब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। आपका फियर आपको कंट्रोल करना है, मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। तो इसके लिए अगर प्रैक्टिस है तो मेरे पास आइए, बाकी ठीक है मैं सारा कंटेंट दे ही रहा हूँ और आगे भी देता रहूँगा। तो दोस्तों आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज का जो टॉपिक है दोस्तों, मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा। देखिए मैंने एक पीपीटी बनाई है कैनवा में, मैं आपको एक एक करके कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। हम रैंडमली, मैंने मैंने रैंडमली डेट्स लिए हैं दोस्तों, और मैं कल का भी एग्जाम्पल दूंगा। देखिए आज ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है सेवन्थ अगस्त, ठीक है, मैं आपको कल का भी एक एग्जाम्पल दूंगा, बट ठीक है कंटेंट पे आते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या है। देखिए दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, ये आप देख पा रहे होंगे, Put call ratio intraday plus weekly PCR. अब मैं इंट्राडे और वीकली इन दोनों के डिफरेंस क्या होता है मैं आपको लास्ट में समझाने वाला हूँ, पर एक बार ये आपको पूरा मैं आपको हर 15 मिनट में दे रहा हूँ, इसको कैसे समझना है बस इसको ज़रा देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो मैंने डेटा लगा रखा है इसके पीछे मैंने यहाँ पे नीचे मैंने इसका पूरा रीड करने का तरीका, इसका कौन से कंटेक्स्ट में डेटा है, इसका क्या you know रहने वाला है, इसको रीड करने का तरीका क्या रहने वाला है, इसको कैसे हम इंटरप्रेट करेंगे। देखिए दोस्तों, एंट्री एग्जिट इससे नहीं ली जाएगी, ये कोई एंट्री एग्जिट के लिए नहीं होता है, ये मार्केट के डायरेक्शन चेंज ओवर और मार्केट में चल क्या रहा है उसको एनालाइज करने के लिए होता है, मतलब कन्विक्शन के लिए। जब तक आपके पास कोई अच्छा स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन नहीं होगा, आप आ, मेरे ख्याल से अच्छे लंबे ट्रेड नहीं ले पाएंगे। देखो टेन टू थर्टी रुपीज़ का मूवमेंट मिल भी जाता है, बट उससे कुछ आगे होने वाला नहीं होता, लास्ट में लॉस ही होता है। मार्केट के स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ ये क्या है। देखिए हमने यहाँ पे ग्रीन कलर, आप अभी आप banknifty देखेंगे, ये banknifty का है Day High Drive. अब देखो Day High Drive करके काफ़ी अलग अलग कंटेक्स्ट में सब्जेक्ट बने हुए हैं, मैंने अपना खुद का बना रखा है, ये सब मैंने ही खुद बनाया है, मैंने खुद ने स्टडीज़ करी है और काफ़ी सीनियर लोगों से सीखा है मैंने, और बैक टेस्ट किए और फॉरवर्ड टेस्ट भी किए। दोस्तों मेरा मानना फॉरवर्ड टेस्ट के बिना कोई भी चीज़ का कोई मतलब नहीं है, जब तक फॉरवर्ड टेस्ट नहीं करोगे कुछ कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, आपको कॉन्फिडेंस नहीं मिलने वाला है, और बिना कॉन्फिडेंस के ट्रेड करना हानिकारक है। banknifty देखिए आपको तीन टाइप के कलर दिख रहे हैं, मैं इसको पहले इजी वे में समझना सिखाता हूँ, खाली कलर देख के भी कैसे आप आइडेंटिफाई कर रहे हो। देखिए यहाँ पे आपको तीन टाइप के कलर मिल रहे हैं, green, dark and darkest green, three type of green we are looking at this. देखिए दोस्तों, जब भी हमने देखा है कि पीसीआर 1.20 के ऊपर जाता है, देखिए इसको मैं आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए हम पहले बात करेंगे बुलिश सिनेरियो के लिए। पीसीआर अगर 1 एंड अबव है तो ठीक है बुलिश है, 1.2 एंड अबव मतलब हाईली बुलिश है, पॉजिटिव है, और 1.4 यानी कि जो डार्केस्ट ग्रीन है तो एक्सट्रीम पॉजिटिव है। 1.2 और 1.4 के जीरो के बीच में जब जब भी मार्केट आता है दोस्तों, वो Day High बार बार मारता है। देखिए ये मार्केट का ओपनिंग कैंडल है फर्स्ट एंड ये क्लोजिंग कैंडल है, ठीक है। लास्ट का कुछ जो मिनट्स होते हैं, कई बार क्या होता है लास्ट क्लोजिंग बेसिस पे वो एक प्रॉफिट बुकिंग है, वापस सपोर्ट पे रिटेस्ट करना आता है, विच इज़ इनिशियल बैलेंस. ये देखो फर्स्ट वन आवर का हाई है, मैंने इस पर अलग बुक बना रखी है, उसको तो सीखना है दोस्तों। इनिशियल बैलेंस की अंडरस्टैंडिंग के बिना तो इस मार्केट में आना अपराध है, मेरा ऐसा मानना है। तो वापस मार्केट ने इनिशियल बैलेंस पे सपोर्ट पे क्लोज कर दिया, मतलब बुलिश है और एक्सेप्ट हो चुकी है प्राइस एट अपर लेवल। तो 1.48 भी आया, काफ़ी आया। देखिए आप मॉर्निंग से banknifty का पुट कॉल रेशियो काफ़ी अच्छा इंक्रीज इंक्रीज हो रहा था, देन साइडवेज भी हुआ था। देखिए ये जो आवर्स हैं बीच में साइडवेज, यहाँ पे साइडवेज हुआ था बट स्टिल स्ट्रॉन्ग। तो बाय ऑन डिप तो करना है दोस्तों। तो आप देख पाएंगे कि वापस पुट कॉल रेशियो जिस तरह से बढ़ता गया और आगे आपको पता चलता गया कि हाई पे हाई मार्केट लगा रहा है। देखो पहला हाई डिप आया, फिर वापस आगे गया, नया high, then new high, high पे हाई मारते गया। चलो अब हम दूसरा सिनेरियो देखते हैं दोस्तों।
अब मैं आपको कुछ एग्जांपल इसलिए दिखाना चाहता हूँ कि इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। और इसके साथ चार्ट भी है, आप डेट के साथ चार्ट लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। मैंने सारे चार्ट्स भी लगा रखे हैं और मैं आपको कल का भी एग्जांपल दूंगा और आज का भी लेंगे अपन, ठीक है दोस्तों। तो एक तो ये सिनेरियो था एंड मेरे को लगता है कुछ, हाँ यस। अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा निफ्टी का भी एग्जांपल दिखाऊंगा। मैं डे लो वाला भी दिखाने वाला हूँ और Day High दोनों दिखाने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये मैं आपको दूसरा एग्जांपल दिखाने वाला हूँ, ये रहा। ये देखिए दोस्तों, ये निफ्टी का है। देखिए कई बार क्या होता है कि ज़्यादा अब लिक्विडिटी कभी निफ्टी में दिखाई देगी, कभी आपको banknifty में दिखाई देगी और कभी कभी साथ में दिखाई देगी। ऐसा नहीं है कि भाई दोनों इंडेक्स पहले नहीं हो, पहले बहुत होता था ऐसा कि साथ में ही चलते थे, अब ये पिछले दो साल से अलग अलग चलने लगे, ठीक है। तो आप देख पाएंगे ये निफ्टी का चार्ट है, ये डेट है ट्वेंटी सेवन, ये जुलाई का महीना है, ठीक है। एंड यस, यहाँ पे आप देख पाएंगे, देखिए इसको थोड़ा सा मैंने किया, यस ट्वेंटी सिक्स सेवन। तो आप देख पाएंगे दोस्तों यहाँ पे मॉर्निंग में ठीक है, पॉजिटिव होने लगा। फर्स्ट फिफ्टीन मिनट तो हम थोड़ा अवॉइड करेंगे, एटलीस्ट थर्टी मिनट जो फर्स्ट होता है हम उसको ज़्यादा इग्नोर ही करेंगे, बट हाँ ये देखेंगे कि आगे क्या चल रहा है। तो ओपनिंग नेगेटिव थी, फिर धीरे धीरे ये पॉजिटिव होता गया। तो फ्रेंड्स आप देख पाएंगे कि ये वन पॉइंट टू ज़ीरो के ऊपर जाने लगा। आप देखेंगे निफ्टी हाई हाई वापस हाई, थोड़ी देर कंसोलिडेट किया, फिर हाई मारा, फिर high high and again day high drive. तो पुट कॉल रेशियो का ये जो आप देख पा रहे हैं सिनेरियो, इससे आप एक कन्विक्शन ले पाएंगे कि यार ये मार्केट में अगर मुझे डिप मिलता है, आप कोई भी सेटअप यूज़ करते हो, आप ट्रेडिंग लाइंस यूज़ करते हो, प्राइस सेक्शन यूज़ करते हो, मेरी तरह order flow market profile use करते हो, या आप कोई भी अपनी स्ट्रेटेजी लगाते हो, तो ये कन्विक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अब मैं आपको एक दूसरा एग्जाम्पल भी आगे दिखाने वाला हूँ। मैं काफ़ी सारे एग्जाम्पल मैंने बना रखे हैं, देखते हुए रहिए, मज़ा आएगा, क्योंकि एग्जाम्पल देख के अपने को मज़ा आने वाला है। वापिस अपन एक अपन डे लो का भी देखना बाकी है, हम डे लो का भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए एक दूसरा एग्जाम्पल, ठीक है, ये दूसरा एग्जाम्पल लीजिए। ये आप देखेंगे दोनों का साथ में बनाया मैंने, ये निफ्टी है और ये banknifty है। ट्वेंटी फिफ्थ सिक्स, ठीक है, पच्चीस जून। देखिए आपकी ये पूरा दिन ओपनिंग भी ठीक ही हुई थी, मार्केट नीचे भी आया, डीपी आया, कंसोलिडेट किया। देखो आप यहाँ पे देख पाएंगे ना कि ये कैंडल पैटर्न बन रहा है, दो जी। मैं कैंडल पैटर्न नहीं देखता हूँ दोस्तों, देखता हूँ मतलब मैं थोड़ा सा उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ। तो फाइव ये देखिए आप, फिर market day high day high day high, तो Day High के आसपास आके क्लोज हुआ। Day High पे आता है बार बार, कभी कभी हो सकता है कि लास्ट थर्टी मिनट या तीन बजे के आसपास प्रॉफिट बुकिंग आना, और कभी कभी ऐसा सिनेरियो हो सकता है कि क्लोजिंग बेसिस पे एक रेड कैंडल बन गई और कहीं सपोर्ट पे आके खड़ी हो गई, बाकी पूरे दिन वो लगभग हाई पे हाई मारता रहेगा। तो आपको कन्विक्शन क्या रहेगा इस दिन कि मुझे बाय ऑन डिप करना है, ठीक है। I am not talking only entry exit, मैं आपको सिर्फ कन्विक्शन बनाने के लिए ही आपको आज मैं सिखा रहा हूँ दोस्तों। चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं आगे, थोड़ा लो वाला भी देखते हैं, ठीक है। Day Low Drive क्या होता है वो भी समझते हैं, हाई तो बहुत देख लिए। और मैं आपको एक नया एग्जाम्पल जो है वो भी दिखाने वाला हूँ, ठीक है।
और बिल्कुल दोस्तों लाइक करते रहिए और बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड uh, मेरे को अब ये यहाँ पे ठीक है दोस्तों, इसको बाद में देखते हैं, पहले ये वाला मैंने बना रखा है। देखिए अब ये आप देख पाएंगे banknifty। banknifty देखिए मॉर्निंग से फिर धीरे धीरे नेगेटिव होने लगा, नेगेटिव से फिर ये दिन भर कुछ इसमें खास इंप्रूवमेंट नहीं आ रहा है, मतलब साइडवेज भी हो सकता है। देखो इससे आपको ये भी पता चलेगा कि डेटा में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं आ रहा है, मतलब एक रेंज बाउंड प्ले हो रहा है, साइडवेज हो रहा है। देन फिन निफ्टी दोनों कंपोनेंट जो है बैंकिंग कंपोनेंट है, दोनों साथ में नेगेटिव हो रखे हैं। तो डे लो आया, फिर डे लो आया और मार्केट डे लो के आसपास बार बार जाता था और उसके आसपास ही एक रेंज बाउंड होके साइडवेज होके सेटल हो गया। निफ्टी, निफ्टी भी ठीक खुला था, बट उस दिन निफ्टी भी धीरे धीरे अपना गेन गिव अप करने लगा था। अब फ्रेंड्स मैं आपको एक ऐसा एग्जांपल बताऊंगा जो रिसेंट में हुआ, उसमें मैंने पीपीटी में तो ऐसा डाला नहीं है, बट मैंने क्या है कि कुछ चीज़ें पहले कर रखी थी। ये बात करता हूँ मैं आपको कल की, यानी six eight two thousand twenty four. आप देखिए दोस्तों मॉर्निंग निफ्टी पूरा एक्सट्रीम नेगेटिव जोन में चल रहा था, थोड़ा बीच में टाइम पास रिकवरी किया, बट कुछ भी नहीं हुआ, ये पूरा दिन नेगेटिव ही रहा। इसकी क्लोजिंग आप देखेंगे तो भी मतलब बहुत ही मतलब बुरी तरह से 0.60 के नीचे चल रहा है। तो क्या हम चार्ट देख के ये देखेंगे कि 6 जुलाई का चार्ट, जुलाई यस अगस्त, सॉरी सिक्स अगस्त यानी कि यस्टरडे, क्या डे लो बार बार मारा था? आपको सबको पता ही होगा। चलिए, हो सकता है काफ़ी लोग ये वीडियो बाद में देखेंगे तो उनको ये देखना शायद कल के, मतलब ये मैं रिसेंट वीडियो कल भी डिले होगा तो कभी लोग लेट में देखेंगे, मान लो एक साल बाद कोई देख रहा है तो वो समझ पाएंगे। देखिए ये आपका banknifty का चार्ट है, ठीक है। डे लो मैं आपको थोड़ा सा नॉर्मल करके दिखाता हूँ। देखिए day low, day low, day low, consolidate, day low, day low, day low, day low, time pass, ठीक है। अब दोस्तों आप देख पाएंगे कि इनिशियल बैलेंस आज का, अगर मैं आज के मार्केट की बात करूँ तो वो कल के आईबीआर के साथ ही टाइम पास कर रहा था, ठीक है। I am talking only day low drive. तो आपने देखा हाईली नेगेटिव, हाईली पॉजिटिव, यानी day high day low drive चलेगी। डेटा का चेंजेस, अब मैं आपको डेटा का चेंजेस मीन्स कि क्या चेंजेस हो रहा है, प्लस साइड में आ रहा है, माइनस साइड में हो रहा है या साइडवेज है। अब मैं आपको कुछ और भी दूसरी चीज़ें बताता हूँ कि जैसे अगर आप इंट्राडे trader हैं और ऑप्शन चेन को नहीं जानते तो थोड़ा सा दिक्कत होगी, खास करके अगर आप ऑप्शन trader हैं। देखिए banknifty की मैं बात करता हूँ। अब मैं आपको फिफ्टी थाउजेंड, देखो आज banknifty की क्लोजिंग कुछ, आ, मैं आपको banknifty का एक क्लोजिंग दिखाता हूँ, स्पॉट का chart fifty thousand two two six. Commentary में भी बोला था कि ये एरिया ठीक है, आ गया इधर ठीक है, बट इसके ऊपर कुछ नहीं है, ये मैं बता रहा था। सपोर्ट पे क्या हुआ, रेजिस्टेंस पे क्या हुआ, थोड़ा सा मैं एक रिव्यू दे देता हूँ आपको। देखिए फिफ्टी थाउजेंड पे मैं मॉर्निंग से ही देख रहा था, मैंने बोला था फिफ्टी थाउजेंड ब्रेक हुआ है, बट ठीक है नीचे जाके एक बार वापस फिफ्टी थाउजेंड भी आ जाएगा। तो इसके पीछे काफ़ी सारे लॉजिक होते हैं दोस्तों। तो देखिए मेरे ख्याल से अभी भी पुट राइटर्स तो हैं ही हैं, डेवलप होने लगे थे। और मॉर्निंग में भी देखेंगे आप कि थोड़ा you know sideways buyers आए, फिर सेलर आए, फिर बायर्स आए, वैसे चलता रहा। बट मेरे लिए एक मेन चीज़ रहेगी कि जो मेजर सपोर्ट था आज का, वहाँ पे क्या चल रहा है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए दोस्तों फोर्टी नाइन एट हंड्रेड पे मॉर्निंग से देखिए ये स्ट्राइक क्या है फोर्टी नाइन एट हंड्रेड। देखिए ये वाला आपका वीकली है। देखिए इंस्टीट्यूट्स हमेशा दोनों साइड पोजीशन बनाएंगे, सेलिंग भी बनाते हैं, बाइंग भी बनाते हैं, या आप फ्यूचर पर देख पाएंगे। बट क्या मिटिगेट मतलब जो है पूरा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है कि मॉर्निंग में पुट राइटर भी फोर्टी नाइन एट हंड्रेड पे अच्छे खासे एक्यूमुलेट हो रहे थे, मॉर्निंग से हो रहे हैं दोस्तों। और मैंने आपको हिंट भी दिया था कि फोर्टी नाइन एट हंड्रेड पे ज़्यादा होल्ड करेगा तो फिर अपसाइड ही जाने वाला है, जो हम order flow के Delta पे भी कन्विक्शन के साथ देख पा रहे थे। देखिए आप, तो मॉर्निंग से ही मतलब यहाँ पे बिल्डअप ठीक ठाक चल रहा है। अब ये इसका एक रीज़न ये हो सकता है कि सर ये इसमें मूवमेंट जो आ रहा है शॉर्ट कवरिंग आ रहा है। देखिए अभी भी मैं ये मैंने मान के नहीं चलता हूँ कि कोई ये सस्टेनेबल रहेगा, ये लेवल तो रहेगा बट इसके ऊपर के लेवल जैसे जहाँ पे क्लोज हुआ है। देखिए फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड के आसपास अगर मैं बात करता हूँ क्या चल रहा है, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड पे भी अभी भी थोड़ा सा सेलर पोजीशन अभी भी थोड़ी बहुत पड़ी हुई है, बट क्लोजिंग बेसिस पे थोड़ा ठीक हो गया था ये, ठीक है, ठीक हो गया था। तो फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड भी एक अच्छा ओके ओके गया, टू हंड्रेड भी ठीक ही था, बट ठीक है उतना ठीक नहीं हुआ जो होना चाहिए था। अदरवाइज यहाँ पे सस्टेन किया है, क्लोजिंग दी उसने, बट अभी भी थोड़ा सा सेलिंग वाला यहाँ पे मामला पड़ा हुआ है, जो कि आने वाले कल में गैप अप गैप डाउन से पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये एक रेजिस्टेंस सपोर्ट थोड़ा सा मैं इसलिए बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये आपको थोड़ा पहले से एडवांस में हिंट देगा। देखिए बॉटम पे आपको अगर कोई सपोर्ट एरिया पे आपको बायर की एक्टिविटी और बायर बढ़ते हुए दिख रहे हैं और आप वहाँ पे कोई पुट वुट ले लो, क्यों? इसका रीज़न मैं बताता हूँ दोस्तों कि जब मार्केट नीचे गिरता है ना, बाइंग जोन में आता है, जब वो आएगा तो उसका जो मोशन होगा ना वो आपको डरा देगा, अरे यार ये तो गिर रहा है गिर रहा है, चलो चलो नहीं करते ना पुट लेने को, ऐसा नहीं होता है। पुट लो सही जगह से लो, कॉल लो सही जगह से लो। एंट्री एग्जिट के वीडियोस में अलग से बनाना चाहता हूँ, अगर आप कमेंट अच्छा करोगे तो definitely I will try to make some more videos. तो दोस्तों आज का जो मेरा खास जो मकसद था वीडियो बनाने का, कि ये जो आप देख पा रहे हैं इसको कैसे रीड करें, ये आपको फ्री में मैं आपको हमेशा ये आपको हर फिफ्टीन मिनट में मिलता रहता है। तो दोस्तों आपने देखा कि पुट कॉल रेशियो मॉनिटर करने से कितना फ़ायदा होगा और कन्विक्शन कैसे स्ट्रॉन्ग बनेगा। चलिए अब मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा दोस्तों, जब भी आपको लगता है कि ट्रेंड रिवर्सल कैसे आइडेंटिफाई करें, देखिए जब भी हमको यहाँ पे ग्रीन होता हुआ देखे, सारे जो कॉलम्स हैं यहाँ पे ग्रीनरी दिखती है, मीन्स कि put call ratio one and above और उसके ऊपर कितना भी जाए तो हमको ये मानना है कि अब ट्रेंड रिवर्सल हुआ है और मार्केट में एक्टिव बायर्स की एंट्री हुई है, तब आप कोई बी टी एस टी कर रहे हैं या लॉन्ग पोजीशन होल्ड कर रहे हैं तो आपके लिए वो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो एक तो ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा दोस्तों, प्लीज़ कमेंट करना कैसा लगा। अब जाते जाते मैं आपको एक दोस्तों एक चीज़ और बताऊंगा। देखिए दोस्तों मैंने एक इनिशियल बैलेंस पे बुक लिखी है, हालांकि मेरा एक लाइब्रेरी है, मैं आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डालने वाला हूँ। लाइब्रेरी पे जाइए, काफ़ी अच्छी बुक्स बना रखी हैं आपके लिए। इनिशियल बैलेंस फर्स्ट वन आवर का हाई लो होता है, जो फर्स्ट वन आवर का ऑप्शन होता है उससे डिसाइड होगा कि मार्केट ट्रेंडी रहने वाला है या वो एक रेंज को प्ले करेगा, डबल डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि वो लोअर रेंज को भी रिटेस्ट कर सकता है क्या, या फिर नैरो रेंज में, जैसे ये आप देखेंगे रेंज डे मोस्टली आपको ज़्यादातर मार्केट ऐसे ही काम करता हुआ दिखता है। फर्स्ट वन आवर के बड़े बड़े हाई लो अगर लग जाते हैं तो उसके बाद वो रेंज प्ले करता है। तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि भाई कौन से जोन में बायर एक्टिव हैं, सेलर एक्टिव है, through watching order flow and option chain. Otherwise क्या होगा कि फेक आउट ब्रेकआउट। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, मार्केट बहुत ज़ोर से गिरा, एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ रियल किसके साथ हुआ है, प्लीज़ कमेंट करना। मार्केट ज़ोर से गिरा, बट फिर भी पुट में यानी पी में लॉस होके बैठे हम, या मार्केट काफ़ी अच्छा ट्रेंडिंग रहा, अपसाइड का मूवमेंट दिया, बट फिर भी हमने कॉल लिया था बट लॉस में बुक किया, एक दो ट्रेड लिए लॉस में गए, तो वो फ्रस्ट्रेशन जो आती है यार मार्केट इतना अच्छा गया फिर भी मेरे दो ऐसे हिट हो गए कॉल, तो ये नहीं होने का दोस्तों। तो आपको वेट करना पड़ेगा, सही एरिया का बिल्कुल एंट्री मिलती है मार्केट में, ट्राई करिए इन चीज़ों को सीखने की दोस्तों, और मेरे साथ हमेशा रहिए Nifty banknifty live market में। और if you want to learn in detail, मेरा हैंड होल्डिंग है फॉर थ्री मंथ, आइए आप मेरे साथ तीन महीना कम्प्लीटली ट्रेड करिए और देखिए कि कैसे कैसे आपको चीज़ें जानने को मिलती है। और काफ़ी सक्सेसफुल trader मेरे साथ आज भी ट्रेड करते हैं। मेरे फ्री लाइव में आना चाहते हो तो प्लीज़ Telegram में आपको डिटेल मिलेगी, यू हैव टू ज्वाइन, ठीक है। इन केस प्लीज़ ज्वाइन करिए एक बार देखिए। और आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करिएगा, अपने दोस्त को शेयर करिएगा और बताइएगा अगला वीडियो आप किस पे चाहते हैं दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, बहुत जल्दी मिलते हैं। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद, टेक केयर।